Pandya Store के मेकर्स को लगा तगड़ा झटका, एक के बाद एक star Cast क्यों छोड़ रहे हैं Show को। हेलो, आप देख रहे हैं First India Telly, मैं हूं Rajni Dubey. TV serial Pandya store लगातार टीआरपी के लिस्ट में टॉप टेन के अंदर अपना नाम बनाए रखता है, लेकिन इतने हिट Show को क्यों star Cast छोड़ रहे हैं? जी हाँ, चीकू के बाद अब एक और अहम किरदार ने Show को अलविदा कह दिया है, जिसके बाद फैंस काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं। वेल, आपको बता दें, Show में लीप के बाद कहानी सुमन, शेष, नीतू और नताशा के इर्द गिर्द घूमती चली जा रही है। अभी हाल में ही Show में चीकू का किरदार निभाने वाले एक्टर साहिल उप्पल ने सीरियल को अलविदा कह दिया। जब उनसे रीज़न पूछा गया तो एक्टर ने कहा कि Show में उन्हें खास स्क्रीन टाइम नहीं मिल रहा था, जिसकी वजह से उन्होंने Show को छोड़ दिया। साहिल के बाद अब कुछ दिनों के भीतर ही ईशा का किरदार निभाने वाली एक्ट्रेस सुरभि दास ने भी pandya Store को अलविदा कह दिया है। साहिल के तरह सुरभि ने यही रीज़न दिया कि उन्हें स्क्रीन स्पेस नहीं मिल रहा था, जिसकी वजह से उन्होंने Show को छोड़ने का फैसला लिया। सुरभि ने कहा कि अभी मैं कुछ दिनों तक Show में नजर आऊंगी क्योंकि मेरे हिस्से की कुछ शूटिंग अभी बाकी है। 10 से 12 दिन का काम बचा हुआ है जिसे मैं जल्दी निपटा लूंगी। वेल, सुरभि ने आगे अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के बारे में भी कुछ खुलासे किए। उन्होंने कहा, एक दो प्रोजेक्ट है लेकिन वो डेली सोप नहीं है। मैं आउट ऑफ द बॉक्स सोचने की कोशिश कर रही हूँ, जैसे कि ओटीटी या फिर कोई फिल्म। जाहिर तौर पर मुझे ओटीटी या फिल्म में लीड रोल नहीं मिलेगा क्योंकि मैं टीवी छोड़ रही हूँ और इस वजह से ये पॉसिबल नहीं होगा, तो इसलिए मैं छोटे किरदार पाने की कोशिश कर रही हूँ जो कहानी पर बड़ा प्रभाव छोड़ते हों। वेल, सुरभि से जब बिग बॉस या झलक दिखला जा में जाने की बात पूछी गई तो उन्होंने बताया कि वो बिग बॉस और झलक दिखला जा में ज़रूर जाना चाहेंगी। तो क्या अब Show को अलविदा कहने के बाद सुरभि बिग बॉस में नज़र आने वाली हैं? क्योंकि बहुत जल्द बिग बॉस ओटीटी सीजन 3 भी शुरू होने वाला है और बिग बॉस 18 भी शुरू होने वाला है। ऐसे में बहुत सारे लोगों को कास्ट किया जाएगा, तो क्या सुरभि भी नजर आएंगी? ऐसे में बहुत लोगों को अप्रोच किया जाएगा बिग बॉस के लिए, तो क्या pandya Store की ईशा भी नजर आएंगी बिग बॉस में? वेल, देखते हैं अब कहाँ नजर आएंगी ईशा। आप कितने एक्साइटेड हैं ईशा को बिग बॉस में देखने के लिए? हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।